Bikaner-Guwahati Express ट्रेन पटरी से उतरी है। तीन से चार बोगियां उतरी है पटरी से। जलाई Jalpaiguri के मैनागुड़ी में यह हादसा हुआ है। गुवाहाटी जा रही थी बीकानेर एक्सप्रेस ट्रेन। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं ट्रेन की। आपको बता दें कि अभी जो ताज़ा जानकारी मिल पा रही है उसके मुताबिक लगभग नौ बोगियां पटरी से उतरी है। Bikaner-Guwahati Express ट्रेन पटरी से उतरी है। राहत और बचाव कार्य वहां पर जारी है। नौ बोगियां पटरी से उतरी है। Jalpaiguri के मैनागुड़ी में यह हादसा हुआ है। गुवाहाटी जा रही थी बीकानेर एक्सप्रेस और उस दौरान यह हादसा हुआ। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। राहत बचाव कार्य वहां पर लगातार जारी है। नौ बोगियां पटरी से नीचे उतरी है जिसकी वजह से यह हादसा हुआ। हालांकि अब कारणों का पता लगाना भी बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है कि क्या वजह रही इस हादसे के पीछे। Bikaner-Guwahati Express ट्रेन पटरी से उतरी है, नौ बोगियां पटरी से उतरी है। अब कारणों की समीक्षा की जाएगी और कारण जानना बेहद महत्वपूर्ण भी हो जाता है कि आखिर क्या वजह रही जिसकी वजह से बोगियां पटरी से उतरी, हादसे के पीछे क्या वजह। तो Jalpaiguri के मैनागुड़ी में यह हादसा हुआ है। तस्वीरें इस हादसे की आप तक पहुंचा भी रहे हैं। बीकानेर से गुवाहाटी के लिए जाने वाली थी ये train. Bikaner-Guwahati Express ट्रेन पटरी से उतरी है, नौ बोगियां पटरी से उतरी है। तो वहीं Jalpaiguri के मैनागुड़ी में यह हादसा हुआ है। गुवाहाटी जा रही थी बीकानेर एक्सप्रेस और उस दौरान यह हादसा हुआ। नौ डिब्बे पटरी से उतरे हैं, ये जानकारी सामने आ रही है। अब इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी लक्ष्मण राघव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। लक्ष्मण, देखिए बेहद दर्दनाक ये हादसा, क्योंकि जिस तरीके से तस्वीरें सामने आई है।
देखिए, निश्चित तौर पर दुर्घटनाग्रस्त हुई है गाड़ी और जो गाड़ी नंबर है two five six three one है। हमारे डी आर एम से बात हुई, डी सी एम से बात हुई है। हम ये पता लगा रहे हैं कि टोटल जो पैसेंजर्स हैं बीकानेर से कितने गुवाहाटी के लिए थे, क्योंकि गुवाहाटी से ठीक पहले ये वैगन उतरे हैं। हालांकि अभी तक जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें स्पष्ट तौर पर नहीं आया है कि कैजुअलिटी हुई क्या, घायल कितने हुए, तो तमाम चीजें हैं। डी आर एम से हमारी बातचीत हुई, यहाँ तक कि First India News ने ही बताया बीकानेर रेलवे को कि यहाँ कोई दुर्घटना हुई है। तो अभी तमाम चीजें वो देख रहे हैं, एक तरह से खंगाले जा रही है इस बात को। मैं आपको बता दूं, सोमवार को रात डेढ़ बजे यहाँ से गाड़ी ट्रेन रवाना हुई थी और इसकी ये जो इसके वैगन उतरे हैं। अब तमाम चीजें हैं, डी आर एम से हम लगातार संपर्क में हैं। थोड़ी बहुत देर बाद अपडेट कर पाएंगे दर्शकों को कि यहाँ से इतने पैसेंजर्स जो हैं बीकानेर से गुवाहाटी के लिए रवाना हुए थे, क्योंकि उसी से फिर एक कहीं ना कहीं एक मोटे तौर पर पता लगेगा कि कौन लोग चोटिल हुए और क्या हुआ है। और इससे पहले हमने कोशिश की थी, एक यात्री जो जिनका नंबर हमारे पास आया उनसे हमने बातचीत कराने के भी शायद प्रयास किए हैं।
बिल्कुल लक्ष्मण, देखिए राहत और बचाव कार्य अभी इस वक्त वो मुद्दा है जिस पर सबका फोकस होगा, प्रशासन का भी और सरकार का भी, क्योंकि सबसे पहली प्राथमिकता यही है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने कि सबसे रेस्क्यू जो है सबसे बड़ी चीज होती है ऐसी दुर्घटना के बाद कि उन लोगों को फंसे हैं उनको कैसे भी निकाला जाए, दूसरी चीजों को दिक्कत ना हो, ये तमाम चीजें। और आप देख पा रहे होंगे तस्वीरों में कि रेस्क्यू बिल्कुल मतलब एक तरह से तेजी से किया जा रहा है। तो निश्चित तौर पर देखिए बड़ी चुनौती होती है इस तरह डीरेल। और आप जानते हैं अभी जो मौसम और जिस तरह का अभी बना हुआ है, एक तो फोग की वजह से भी इस तरह की घटनाएं होती हैं, तो वो तमाम चीजें भी सामने आएंगी, एक इंक्वायरी होगी पूरे मामले में। लेकिन फिलहाल रेस्क्यू जारी है और अभी तक जो सीधे तौर पर यहाँ के डी आर एम की हम बात करें तो अभी ये आंकड़ा आना बाकी है कितने पैसेंजर जो बीकानेर से गुवाहाटी जा रहे थे, क्योंकि ये गुवाहाटी से ठीक पहले हुआ है, तो ऐसे में गुवाहाटी जाने वाले पैसेंजर्स भी इसके बीकानेर से सीधे तौर पर जुड़े हुए हैं, तो वो उनका भी आंकड़ा आएगा। इसके अलावा चूंकि जो रूट होता है वहां से कैसे कौन लोग और हैं, वो तमाम चीजें आएंगी।
बिल्कुल लक्ष्मण, ये भी जानकारी मिल पा रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पश्चिम बंगाल की सी एम से इस हादसे को लेकर जानकारी ली है।
देखिए बिल्कुल जब इस तरह की घटना होती है और आप जानते हैं, अब ये मान के चले कि सेफ्टी पर बहुत फोकस रहा है, ये कोशिश की जाती है कि इस तरह की घटना ना हो, तो स्वाभाविक है कि प्रधानमंत्री मोदी ने भी इस घटना को लेकर वहां के मुख्यमंत्री से बात की होगी। और ये एक तरह से मान के चलिए कि देश के प्रधानमंत्री, अब रेल मंत्री भी पूरे मामले में बयान उनका भी थोड़ी बहुत देर में आ ही जाएगा कि क्या कारण रहा, क्या वास्तव में कैजुअलिटी कितनी हुई है या नहीं हुई है, ये तमाम चीजें जो है थोड़ी बहुत देर में पूरी पिक्चर साफ होगी। फिलहाल जो है वहां पर रेस्क्यू जारी है और अभी जो है हमारी भी बातचीत हुई एक दो पैसेंजर से, तो वो तो सुरक्षित है, लेकिन दूसरे लोगों के लिए क्या हालत है, दूसरे शहर से बैठे हुए पैसेंजर्स हैं उनकी क्या स्थिति है, ये तमाम चीजें हैं जिनका बहुत जल्दी फीडबैक हम अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे।
बिल्कुल लक्ष्मण, एक और अपडेट भी मिल रहा है कि ट्रेन की बारह बोगियां पटरी से उतरी है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ये बात कही जा रही है कि बारह वैगन्स जो है वो उतरे हैं और निश्चित तौर पर एक अपने आप में वो है। और आपको बता दूं मैं, ये पांच बजे के आसपास की घटना है, पांच बजे के आसपास की, बारह कोचेज उतरे हैं। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, डी आर एम ए डी आर एम जो वहां पर है, वो जो Jalpaiguri का स्टेशन है, वो लोग मौके पर पहुंचे हैं।
जी लक्ष्मण, कोई हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है, इसके बारे में कुछ जानकारी आपको अभी?
देखिए वो अपने जो कंट्रोल रूम उस नंबर को प्ले लगातार कर रहे हैं हम लोग, हमारे टीवी स्क्रीन पर भी निश्चित तौर पर एक नंबर जारी किया गया। और ये बात मैं यहाँ के रेलवे से भी हम लोग इस बात को लेकर संपर्क में हैं कि लोकल स्तर पर भी कोई ऐसा नंबर जारी होता कि आपस में कहीं बातचीत हो पाए, तो वो तमाम चीजें जो है अब थोड़ी बहुत देर में सामने आएंगी। आप देख पा रहे होंगे हेल्पलाइन नंबर हम लगातार प्ले कर रहे हैं।
बिल्कुल, और देखिए लक्ष्मण, लगातार तस्वीरें भी सामने आ रही है कि राहत और बचाव कार्य जारी है मौके पर और कई प्रशासनिक आला अधिकारी भी मौके पर पहुंचे हैं। अब लक्ष्मण, एक थोड़ा सा संक्षिप्त में अगर आपसे जानना चाहें कि अगर बीकानेर से गुवाहाटी की हम बात करें तो इस ट्रेन के जरिए कितने लोग होंगे जो सफर करते होंगे?
देखिए, कोचेज पर डिपेंड होता है कि उसमें टोटल कोचेज कितने हैं, उन उनसे ही जो ये तय होती है। लेकिन निश्चित तौर पर आप मान के चलिए कि एक ट्रेन का यदि हम देखें तो कम से कम सात सौ से आठ सौ यात्री होते हैं और कोचेज पर डिपेंड करते हैं। कोरोना के चलते हालांकि गाइडलाइन है, उतना रश नहीं है। आप इस बात को भी समझिए कि कोरोना के चलते उतनी चीजें मतलब उतनी भीड़ तो नहीं थी ट्रेन में, लेकिन फिर भी ये जो है अभी जो बात सामने आ रही है, करीब एक दर्जन लोग घायल होने की बात हुई, जो हमारी बातचीत हुई है वो निकल कर आ रही है। तो ये मुझे लगता है थोड़ी बहुत देर में हम एग्जैक्ट फिगर दे पाएंगे।
बिल्कुल, और लक्ष्मण, इस हादसे की गंभीरता को समझना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आखिर क्या वजह रही इस हादसे के पीछे, क्या कोहरा इसके पीछे वजह रही, विजिबिलिटी कोई वजह है, तमाम अहम कारण हो सकते हैं, पर वजह क्या है वो भी जानना बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है।
मोटे तौर पर ऐसा लगता है कि जो बात कही जा रही है और आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे, जो हमारी बातचीत हुई वहां हमारे जो सोर्सेज हैं उनसे भी, कि वो फोग दिखाई दे रहा है। तस्वीरों में भी अगर रेस्क्यू ऑपरेशन आप देख पा रहे होंगे तो वहां भी लग रहा है। तो एक कारण फोग हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से ये भी कहा जा रहा है एक पोल से टकराकर ऐसा कुछ हुआ है, तो ये तमाम चीजें देखिए, इस पर टिप्पणी करना जल्दबाजी होगी, लेकिन एक फोग निश्चित तौर पर एक कारण कहीं ना कहीं इस पूरे दुर्घटना में निकल कर आएगा। और बाकी जो चीजें हैं वो थोड़ी बहुत देर में, जैसा कि मैंने कहा, रेलवे दुर्घटना के बाद एक आधिकारिक बयान का इंतजार हमेशा होता है, वो चीजें आएंगी। लेकिन अभी फोकस, जैसा कि आप कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, रेस्क्यू पर है। अभी ये प्रयास किया जा रहा है कि जो घायल हुए उनको हॉस्पिटल पहुंचा दिया जाए नजदीकी, उनका समय पर इलाज मिल जाए। ये तमाम चीजें हैं जिन पर अभी एक तरह से कहिएगा सीधा फोकस है और होना भी वही चाहिए, प्राथमिकता वही होनी चाहिए, ये जरूरी भी है।
बिल्कुल लक्ष्मण, देखिए डी आर एम और ए डी आर एम दोनों ही मौके के लिए रवाना हो गए हैं ताकि जल्द से जल्द राहत और बचाव कार्य पर वो भी अपनी नज़र बनाए रखें, क्योंकि अधिकारियों का पहुंचना भी एक दिशा निर्देश देगा वहां पर राहत और बचाव कार्य को।
तो मुझे जो जानकारी मिल रही है कि जो Jalpaiguri और वहां के ए डी एम डी आर एम पहुंच गए हैं, ये जानकारी अभी आई है हमारे पास। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। उस वक्त जो है ये मान के चलिए अधिकारियों को पहुंचना ही होगा और रेस्क्यू टीम्स सबसे जरूरी है जो काम कर रही है वो जरूरी है। वहां मुझे बताया गया कि कुछ पैसेंजर्स जो सुरक्षित रहे वो भी मदद में जुटे हुए हैं, साथ ही साथ जो आसपास में कुछ अगर वहां पर जो हमारी जानकारी आई है वो कुछ लोगों ने भी मदद की है। तो ये तमाम चीजें जो है हो रही है। गैस कटर से ऐसे में आप जानते हैं जब वैगन पलट जाता है तो उसमें निकालने के लिए गैस कटर का उपयोग किया जाता है ताकि सुरक्षित जो फंस गए हैं या जो कहीं उलझ गए हैं उनको निकाला जा सके। तो वो वो तमाम जो चीजें की जा रही हैं।
बिल्कुल, मौके पर मेडिकल वैन भेजी जा रही है, कई मेडिकल वैन पहुंच भी गई होगी लक्ष्मण वहां पर मौके पर। और साथ ही गैस कटर के जरिए जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि डिब्बों को अलग भी किया जाएगा, काटा भी जाएगा ताकि यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाए। आपसे ये भी समझना चाहूंगी लक्ष्मण कि किस तरीके से राहत और बचाव कार्य में ध्यान रखना होता है कुछ अहम चीज़ों का जब इस तरीके के हादसे होते हैं।
देखिए, ये आप बात मान के चलिए कि ऐसी चीजों में वो सबसे पहला चीज होती है कि जो फंसे हैं, जो घायल हैं, कहीं अटक गए, उनको निकालना, उसके लिए प्रिकॉशंस और जो चीजें हैं वो तमाम चीजें की जा रही हैं। दूसरी जो सबसे बड़ी चीज होती है कि तुरंत एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया जाता है। जो घायलों को हॉस्पिटल पहुंचाने का काम तो होता ही होता है, तो हेल्पलाइन नंबर जो है वो जारी कर दिया गया है। मैं एक बार फिर पढ़ के बता देता हूँ कि जो प्राथमिक हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है वो मैं आपको बता देता हूँ। जो है वो ये नंबर है आठ एक तीन चार जीरो पांच चार नौ नौ नौ। ये जो नंबर है जारी किया गया है राजस्थान के, चूंकि बीकानेर से हुआ है, ये दर्शक इसे नोट करते हैं। टीवी पे भी आप लगातार स्क्रीन पे चला रहे हैं ताकि कोई भी बात कर सके।
जी चलिए लक्ष्मण, आप बने रहिए हमारे साथ। इस वक्त एक यात्री हमारे साथ जुड़ चुके हैं तुषाराम जी, पहले भी वो हमारे साथ जुड़े थे। तुषाराम जी, अभी आपसे जानना चाहूंगी इस वक्त आप कहां पर मौजूद है, सबसे पहले यही अपडेट आप बता दीजिए।
उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा।
चलिए तुषाराम जी से फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे। हमारे सहयोगी लक्ष्मण लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। लक्ष्मण देखिए, कोशिश हम लगातार ये भी कर रहे हैं कि यात्रियों से जुड़ सके ताकि वहां पर मौके पर किस तरीके की स्थिति है वो उन्हीं से जाना जाए, क्योंकि वो खुद उस ट्रेन में सवार थे।
देखिए, बिल्कुल इस जो मैं मैं पैसेंजर से बात करने की आप कोशिश कर रहे हैं वो उस ट्रेन में थे। मैंने नंबर जो है अभी उपलब्ध कराया है निश्चित तौर पर इनका, तो इनसे बात हो पाएगी। मेरी इनसे बात हल्की सी हुई थी, लेकिन उस वक्त क्या कई बार क्या जहां एक्सीडेंट हुआ है, नेटवर्क वगैरह बहुत सारी चीजें हैं। फिलहाल जो है अपडेट ये आ रहा है कि यहाँ बीकानेर जो है टीम कंट्रोल रूम पर यहाँ भी सक्रिय है। कंट्रोल रूम पर जो है यहाँ पर अधिकारी तैनात हैं। डी सी एम जो है सीमा, उनसे हमारी बातचीत हुई है, वो तमाम चीजें ला रही हैं। हम प्रयास करेंगे उनसे भी बात कर लें एक बार, हम कोशिश करेंगे उनको जोड़कर हम बात करें।
बिल्कुल लक्ष्मण, देखिए अभी ये भी खबर सामने आ रही है कि कुछ लोगों की मौत भी हुई है इस हादसे में।
जिस व्यक्ति से बात कर रहे।
लक्ष्मण, आवाज आ रही है आपको? चलिए उनसे फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे। तमाम जानकारी आपको ट्रेन की साझा आपके साथ करें तो वही आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में Jalpaiguri के पास बड़ा ट्रेन हादसा हुआ है। हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है तो वहीं तेरह लोग घायल हो गए हैं। लगातार ये आशंका भी बनी हुई थी कि कहीं कोई कैजुअलिटी ना हो जाए, तो अब ऐसे में ये बड़ी खबर सामने आ रही है और बेहद दुखद कि इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है तो वहीं तेरह लोग घायल हुए हैं। पश्चिम बंगाल में Jalpaiguri के पास बड़ा ट्रेन हादसा हुआ है। लगभग बारह बोगियां ट्रेन की पटरी से नीचे उतर गई, ट्रेन बेपटरी हो चली। नौ बोगियां, बारह बोगियां माफ कीजिएगा, वो पटरी से उतरी और उसके बाद ये हादसा होता है। हादसे में तीन लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है तो वहीं तेरह लोग घायल हुए हैं, ये खबर भी सामने आ रही है। हालांकि मौके पर राहत और बचाव कार्य लगातार जारी है। गैस कटर के जरिए ट्रेन को काटा भी जा रहा है ताकि जहां से भी हो सके यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाए। मौके के लिए तीस मेडिकल वैन रवाना हो चुकी है, कई वैन्स वहां पर पहुंच भी गई होगी इनमें से, तो वो भी इसी बचाव कार्य में जुटी हुई है कि लोगों को सकुशल और सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाए, उनको तुरंत उपचार मिले। मौके पर तीस एम्बुलेंस को भेजा गया है और साथ ही हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिया गया है। जो भी हम हमारे दर्शकों को बता रहे हैं, हेल्पलाइन नंबर है जिसके जरिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं और अगर आप कहीं भी फंसे हुए हैं तो आला अधिकारियों तक आपकी सूचना पहुंचेगी और तुरंत आप तक राहत और बचाव कार्य पहुंचाया जाएगा।